री एजुकेशन की इस प्लेट फाम पर यह दिया आप नहीं हो तो किरपेश चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें नमस्कार दोस्तों री एजुकेशन लिकेट में में आप सभी लोगी पस्वागत है और लोगों की बढ़ती होी उर्जा की मात कारवन डायाक्साइड के उतसर्जन को कम करने के Missional के अंतरग़त सरकाल के द्वारा राष्ट की हाइड्रोजन मिशन त्राणां किया गया है यह निसन क्यों प्राणां किया गया है? यह मिशन की सुरोप में काम करेगा और लोगों की आउस्वताओं को पूरा करने के लिए कब तक चनवत तरीके से जो है हाइड्रोजन को एक उर्जा के विकल्प के रूत में इस्ताबित करेगा इन सभी चीजों को आज की संचिप जो है सेसर में हम लोग जो समेटने का कारे करेंगे तो राष्टिय हाइड्रोजन मिसन राष्टिय हाइड्रोजन मिसन बेसिकली जो है 2021 में सरकार के द्वारा भोशित किया गया है एक मिसन और यह मिसन जो है वो 2030 से संबंधित है कई बार जो है यही सवाल प्रेच्छा में पूछे जाते हैं तो यह जो राष्टिय हाइड्रोजन मिसन है वो 2030 से जो है संबंधित है इसका मुख्य उद्देश बढ़ती हुई उर्चा की जो है आफ सब्ताओं को पूरा करने के लिए हाइड्रोजन को उर्चा की एक विकर की रोग में जो स्थाफित करना है जिससे की कारबन डाय आकसाइड के जो कम किया जाना सम्भव हो सके तो यह 2021 में जो परारम किया गया है और 2022 इस भी में जो सरकार इसकी जो है ब्याफारिक क्रियान पेक को प्रारम करने के जो है पहत करना शुद़ओं जो है इसके अंतर्गर्ज सबसे पहलेक पैली अस्तापित किया जाएका अद्र, जासर आपल को होगा. वह खैर होता है लिए किया है गया है और इसका उद्धे कहले सान तक पूरा कर लिए जाएगा. और इसके दंदर कर जो है दोनों ही छेत्रों से यानि की नीजी और जो है सारवजनिक सभी छेत्रों से आवेदन मागे जारे है नीजी और सारवजनिक दोनों ही छेत्रों से आवेदन मागे जारे है जिससे इनके आवेदन के आधार पर जो है इस योजना को क्रियानिक करने के के लिए एजनसी का चेंद किया जाना जो है संहब हो से करें इस कारेके लिए दो महात्व पुर्ण मत्राला इससे जो संबन्नीत है यह तो पैट्रोलियम यह प्राइप्रतिक गैस मत्राला इस संबन्नीत है और दूसरा जह क्योंत раздел की जो है भिभाग जो इससे समबंधित इन दोनों की आसिरा दंधुक कि जो यह तो भिग्यानियों प्रोंदोग की जो विभाग है वह इसके जो अंत्र रत्रत है cuz S encontrar revol'tALa जो सफांइक और जो पॉर्टलियों प्राकृतिट गर्ष है वह इसकी इतो तो कई बाब यह संबंदित होते हैं कि इससे जो संबंदित है और इन दोनों ही मंत्राले की इस मिसल को पूरा करने में जो है सरकार का उद्देश राष्टी है हाइड्रोजन मिसल दो हजार तीस तक देश में दस लाख टन दस लाख टन जो हाइड्रोजन पादम का लच्छा रखा गया है और यह हाइड्रोजन जो मिसल है वो मूलता जो है वो ती चर्णों में प्राना होगा एक तो दो हजार तेश से ले करके दो हजार जो है वो सताइस तक जो है चलेगा और दूसरा दो हजार सताइस से ले करके दो हजार तैंटिस तक चलेगा और अगला जो है वो दो हजार तैंटिस से ले करके दो हजार पचास इस भी तक जो है चलेगा तो दो हजार सताइस तक जो देश में जो है वो अस्थान के चिनिकर प्लांट इत्यादी पर जो है काम ह हो जाएगा और यहां तक यह उद्धिस बनाया गया है कि 500 जो है मीट्रिक टन जो है यहां पर हाइड्रोजन का उपादन प्रारम कर दिया जाएगा यहां पर जो है होती होती है तो की यहां आधे जो होती है उरुजा को संभल उजाए को संभलित किया बया है तो ऐसे उर्जा को ग्रीन उर्जा कहा जाता है और राष्टी हाइड्रोजन जो मिसम है वो बेसिकली इसी रूप में जो प्राणुम किया गया है तो कुछ मिला करके अभी तक ही जो इस विस्टेशन से आप लोग ये बात जो है समझ रहें देंगे कि राष्टी हाइड्रोज इस तरिके से दे बात जाएड़ में जो है विस्टेश में काम देञा है उर्जा-भाण मांगों बढ़ा दिया है और श्टी डेसमें जीवास अधर्र एको निश्चेश में ही है तो उसके प्रियोग अगर लागा तार परते रहे तो इसके समय के बाद खतम हो जाएगा और यदि उसका ज्यादा प्रियोग किया गया तो परियावन पर्डूक्शन की भी जो समस्याओं परनोगी तो इन सभी समस्याओं से निपटने के लिए एक विकल्प के रुप में राष्ट्य हाइड्रोजन मिसन को जो है यहाँ पर प्रावन किया जा रहा है तो कुल बिलाकर कि यह जो है इसके महात्पूर जो भाग है जिसके द्वारा राष्ट्री हाइड्रोजन मिसन को ग्रियानवित करने का काम किया जाएगा तो कुल बिलाकर कि यह जो है राष्ट्री हाइड्रोजन मिसन की जो है एक देवस्था है तो उम्मिद करते हैं कि यह समसामरिक उधाराक्मक पीसत के अंतरगर यह टाप्क आप लोगों को समझ में आया होगा, और इसी तरीके से आप लोग वे अपने अस्तरपर जो अध्र्ष पर पर अध्यन करते हैं, जिससे ना कि और घ्रिलिम्स में बलकी मेंस के अस्तर पर भी जो आप लोगों को इस सम्बंदित जो पूछी गए सवालों को हल करने में जो है मदद मिल सके तो अपने आने विश्यों के साथ जो है इस सभी जो है टापिक्स का अधिर करते हैं पुरा अगले लेक्ट्चर में हम जो है एक नए टापिक की साथ मिलेगे तब तक के लिए नमस्ता